यू आर वाजिंग एजुकेशनल इन्फोर्मेटिव यूट्यूब चैनल केर सेंटर मेडिसीन वीडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे के भूख ना लगना या भूख की कमी के कराण हैल्थ का बहुत ज़्यादा डाउन हो जाना या प्रिगनेंसी में भूख ना लगना पेट में गैस होना और इससे हैल्थ का डाउन हो जाना तो ये सब इस तरह के रूग में जो डॉटर प्रेसक्राइब करते है वो एक सीरप सिट्री पिलस सीरप है ये सीरप बहुत ही लाबदायक और अच्छा सीरप है और इसके रिजरल भी बहुत अच्छे हैं इस syrup को जो company बनाती है और इसके side effects, precaution, warnings ये सब जानेंगे आप आगे वीडियो में तो जो इस वीडियो पर अभी नए है तो वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला प्रिस कर लें जिससे हर आने वाली health और informative वीडियो आपको सबसे पहले मिले वीडियो पसंद आने पर आप वीडियो को लाइक भी कर दें तो citri plus syrup, ये syrup cyproheptadine, HCL and tricoline citrate ये इस दोनों chemical से मिलकर ये बनाए जाती है ये cyproheptadine, syrup जो इसमें chemical होता है, ये allergy जो 12 मासिक allergy होती है जिसमें भूक नहीं लगती है या हलका नजला भी रह सकता है इस तरह के जो allergy होती है ये उसे दूर करता है और tricoline citrate ये भूक को जो भूक लगने के कारण लोग खान नहीं पाते हैं या खाने को देखकर खाना तो अच्छा लगता है बट वो खाने से उन्हें allergy हो जाती है यानि खाना उन्हें पसंद नहीं होता है और इस तरह के allergy हो ज आता है और पेट को ठीक रखता है और जिने कब्स हो जाता है कब्स को भी दूर करता है तो इसे यूज करने का तरीका ये है सुभा शाम एक टी स्पून आप ले सकते हैं और ये खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है डॉक्टर इसे pregnancy में भी प् की pregnancy एक serious stage होती है तो ये इसके लेने के तरीके हैं यदि इसे आप नियमित लेते हैं तो इससे भूग भी बढ़ जाती है और खाना बहुत अच्छे से digest हो जाता है जिससे health बिल्कुल fit हो जाती है एक बीमारी होती है एनेक्सटिया जिसमें ये होता है कि खाना जो dieting करते है जिनकी जो बहुत fat हो जाता है तो फैट को कम करने लिए खाना छोड़ देते हैं और उन्हीं इस डर से खाने से भी अलेयल जी हो कर लें इसे अच्छी तरह हिलायाने से ये मिक्स हो जाता है जो इसका केमिकल जो इसके अंदर कंपोनेंट होते हैं वो अच्छे ते मिल जाते हैं और ये बहुत अच्छा फैदा देता है इसका एमर पे 110 रुपए है यदि आप इसे के अच्छे बड़े मैटिकल सोर्स लेते हैं तो इससे आपको 20, 25 या 30 परसंट पर छुट मिल जाते है तो ये आपको 80 रुपए तक मिल जाता है तो ये थे इसके प्राइज और इसके कुछ साइट इफेक्ट भी हैं जैसे यदि इसे अधिक मातरा में ले लिया जाया तो दस्त हो सकते हैं घपराहट हो सकती है या चोड़ चोड़ा पन हो सकता है नीन आ सकती है उल्टी या मतली भी हो सकती है और इससे इसी तरह की बस औ न데ोंक्टर से कंस्डट करके इसका ट्रीट मैंटले से जल्दे ले लेना चाहिए इसके कच वार्निन्स भी हैं वैसे तो इस तरा कि कोई खास वार्निन कोई इस तरह का खात प्रकॉशन नहीं है जिससे कोई इस तरह का कोई डर रहे कि जा कोई किड़नी पेशन्ट है या लिवर पेशन्ट है या हार्ट पेशन्ट है या इसी तरह कोई पेशन्ट है कोई इस तरह की बड़ी बीमारी है तो सबसे पहले अपने डॉक्टरों को इस इस बीमारी से गिरसित है यदि दस्त है किसी को दस्त लगे हुए है तो इस इरफ को नहीं लेना चाहिए क्योंकि इस से और अधिक दस्त हो सकते हैं ये इसकी प्रकॉशन्स है तो ये जानकारी आपको कैसे लेगी आप मुझे कमर्स बॉक्स में जरूर बताएं और जिसने वी किसी को अधिक दस्त है